इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप कैसे SUPER HATCH Command का यूज़ कर सकते हो। तो चलिए देखते हैं। Hey there, this is rupesh bajaj and welcome to the Civil Story. Those who don't know, we create construction professionals, and if you want to be the one, I recommend you to subscribe to this channel and press the bell icon so that you not miss any update from us. So इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप कैसे blocks को यूज़ कर सकते हो super hatching करने के लिए। तो चलिए देखते हैं कि आप ऐसा कैसे कर सकते हो। सबसे पहले हम एक Block क्रिएट करेंगे। अभी के लिए आपको एक्सप्लेन करने के लिए मैं सिंपल एक स्क्वायर बनाता हूँ, जिसके लिए मैं दूंगा रेक्टेंगल कमांड एंड एक वन फुट बाय वन फुट का मैं एक रेक्टेंगल बनाता हूँ। उसके बाद में हम इसको सिलेक्ट करेंगे, Block कमांड देंगे एंड इसको नाम देंगे टाइल। उसके बाद में पिक पॉइंट पे क्लिक करेंगे, इस टाइल के कॉर्नर पे क्लिक करेंगे एंड सिंपली ओके प्रेस कर देंगे। तो ये अभी हमारे पास एक सैंपल टाइल Block है। अभी हमें इसको इस पूरे एरिया, एरिया में सुपर हैच करना है ताकि मैं इसे डिपिक्ट कर सकूँ एज फ्लोर टाइल। तो इसके लिए सबसे पहले हम देंगे SUPERHATCH Command. उसके बाद में पिछले वीडियो में हमने देखा था कि कैसे आप इमेज को यूज़ करके super hatching कर सकते हो। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर ऊपर आई बटन में लिंक दिया होगा, वो ज़रूर जाके चेक कीजिए। अभी हम देखेंगे कि Block कैसे यूज़ कर सकते हो। तो हम क्लिक करेंगे Block के ऊपर। उसके बाद में आप यहाँ देख सकते हो कि हमने टाइल Block क्रिएट किया था, तो ऑटोमेटिकली वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहा है। तो सिंपली ओके प्रेस करेंगे एंड आप यहाँ देख सकते हो कि हमारे कर्सर पे सेम टाइल Block आ चुका है। तो हम रूम के कोई भी कॉर्नर में उसे प्लेस करेंगे। उसके बाद में आपको पूछेगा एक्स स्केल फैक्टर, तो हम वन देंगे एंड वाई स्केल फैक्टर भी हम वन देंगे। एंड आपको अब पूछेगा कि रोटेशन एंगल क्या रखना है ये टाइल का। आप जैसे देख सकते हो अभी ये मूव हो रहा है कोई भी एंगल पे, तो अभी के लिए हम इसको ज़ीरो ही रखेंगे। उसके बाद में आपको पूछेगा is this placement of this block acceptable, तो आपको सिंपली येस यानी कि एंटर प्रेस करना है। उसके बाद में वापस एक बार एंटर प्रेस करना है एंड आपको जिस भी क्लोज सरफेस में super hatching करना है उसके सेंटर में या उस कहीं भी क्लिक करना है और आप देख सकते हो कि वो पूरा एरिया जहाँ पे super hatching होगी वो सिलेक्ट हो चुकी है। उसके बाद में सिंपली एंटर प्रेस करना है एंड आप देख सकते हो कि कैसे हमने super hatching कर दी है। आप इस तरह से super hatching कर सकते हो डिफरेंट शेप्स का यूज़ करके, ताकि आप अपने टू डी प्लान ड्राइंग को और एनहांस कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो ये लाइक कीजिए इस वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए इस चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में।